अगर वाकई में इस देश का पिर्शासाना इस दिल्ली की पुलिस इमानदार है तो जैसे अब लगा रखा एक सो चवाले उस दिन भी लगा दो क्योंकि भीड तो उस दिन भी आनी है तड़ी पार या चोकीदार कितनी भी कोशिश करता रहे कि नहीं हम नहीं करेंगे नहीं कर पर देशना पड़ेगा अध्याइब करते हैं और यहां इंडिया गेट पर हैं काफी सारे लोगों से बात करें लेकर इन से बात करते हैं किस तरह से समर्थन करें सबसे पहले जाना चाहूंगा सरकार तो अपनी हट धर्मी छोड़ने रही है बिल्कुल भी तो हम भी नहीं सरकार के पास संसद है संसद में उसके पास संख्या है वहां उचलकुद मचा सकती है सडक हमारी है तो सरकार संसद में उचलकुद मचा सकती है लेकिन हम सडक पर उसके घुटने टिका देंगे वह कितना ही भी कर ले कितनी भी हट धर्मीता कर ले एक दिन उसे हार ना पड़ जल्दी इतनी करी साइन कराने में कोई जल्दी मतलब आपने तुरंत करा दिया साइन फिर डाल गाही को रखा अब इसे करो नहीं कर लेकिन नोटिफिकेशन नहीं करा रहे इसका मतलब यह है उसे मालूम है कि तुझा वापस लेना पड़ेगा अब बाकी चाहिए तड़ी पा पूरा देश इन सब के साथ में और इस बार चात्र सलक पर है तो चात्र की ताकत वो जानते नहीं नौजवान की बड़ी कहते थे कि नौजवान फस्ट वोटर मुझे वोट दे अब ले लेना सारे के सारे नौजवान है वो बता देंगे क्या वोट देंगे कैसे करेंगे के समविधान का अपमान है हमारा समविधान लोगों में धार्मिक आधार पर किसी गिसम का भेदभाव नहीं करता जातिकत आधार पर भेदभाव नहीं करता इस तरी की कोई वो नहीं है धर्म निर्पेच हमारा समविधान है और जो आप कानून आप लेकर आए हो वो कानू धर्म के आधार पर भेदभाव करता है जो हमारे कानूने उसकी प्रसावना को पढ़ा जाए और उसके साथ साथ में अनुछे 14 को पढ़ा जाए जो समानता का अधिकार देता है वो समानता का अधिकार इस देश के केवन नागरिकों को नहीं देता है दुनिया में कहीं भी तो धर्म के आधार पर, जाती के आधार पर, लिंग के आधार पर, भाशा के आधार पर, छेत्र के आधार पर, किसी तरह का भेदभाब, इस्त्रिया पुरुष के आधार पर, किसी तरह का भेदभाब, किसी भी व्यक्ति के साथ नहीं किया जाएगा, सिटीजन ही नहीं, सिट सिदा उस तरह को बेकर डिया जब्ट रहा है जम आप लाना चाहए है वड़र आप आप धर्मात्मा हैं ณ देवता हैं आप तो आप लेke आ रहे हैं पाकिस्तान से अफगानिस्तान से बंगलादेस आप बाद को ले आ रहे हैं जैन को ले किसाई हिंदू को ले कर आ रहे हैं आप पार्सियों को ले कर आ रहे है तो आप मुशलिम को कि छोड़ован और बार बार में इस बात को कहता हूं कि यह जो आप लेकर आ रहे हैं कि इसका आधार क्या है जरूर रख्या है कि हमने मुस्लिमों को पाकिस्तान दे दिया बंगलादेश दे दिया इनके बापकता दे दिया इन्होंने अब मुस्लिमों का देश ये पहले भी था आज भी है और हमेशा रहेगा तड़ी पार तुम ते तुम ही तड़ी पार होगे ये देश हमेशा सता ये देख रहे हैं आप इंडिया गेट इस इंडिया गेट को देखो ध्यान से इसमें हजारों की संक्या में वो शहीद जिनके नाम लिखे हैं और मैं समस्ता हूं 60% से जादे मुस्लिम सहीदों के नाम इस इंडिया गेट पर लिखे हैं जिनके आखे नहीं खुली है वहां के देखें आप तो यह देश मुस्लमान का था है और रहेगा इस तुर्वानी दिए मीडिया पर में इसी मीडिया जब जब भषावाज पहुचा रहे हो जो भी कुछ हो रहा है उसे डिखा रहे हो वो तो दलाल मीडिया है गोधी देखा चाहता है। मनु मीडिया है वो भपु है वो BJP का प्रवक्ता है वो और उसमें अपना इमान खो दिया बे इमान बन गया उसकी बात करने की जरूत नहीं है वो वही दिखायागा जो उसे दिखाना है और जो उसको गाइड किया जाता है आप अपनी बात किजिए आप सच्चा ही दिखा रहे हैं वो काम जो उन्हें करना चीए तो उसे आप कर रहे हैं मैं यह मानता हूँ उसका नाम भी लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तो सिर्फ वही करेगा जिसकी डारेक्शन उसको है और कितना ही भी वो कोशिश कर ले लोगों को भ्रम्मे डालने की गुमरह करने की अब इस देश का जो नागरिक है इस देश का कोई भी व्यक्ति गुमरह होने वाला नहीं है उससे समझ में आ गई है कि सच्चाई क्या है और जोट क्या है यह समझ में आ गया है और उसे मालम है कि कौन इस देश को बरबात करने पर लगा हुआ है कौन इस देश को बाटने पर लगा हुआ है कैसी धर्म के आधर पर राजनिती हो रही है और कैसे लोगों का हक मारा जा रहा है लोगों के हक की कोई बात नहीं हो रही यहां बेरोजगा की कोई बात नहीं है जो भी दशके विकास की उन्नती की कोई बात आज वो सारे ना तो सारे नारे खत्म हैं दो करोड़ साल मैं रोजगार देंगे काम करता क्रदान मंत्री। उस याद नियां कि 286 कटा गाधा किया था दुप तो कहता है कि जो हिंसा कर रहे हैं उपद्र रभीयों उन्हें आपकों से पहचान सकते हो एसी मांदार है और 144 की बार चलिए लेकिन उस दिन अटा देंगे यही तो है सबसे बड़ी दिकत अगर वाकई में इस देश का पिर्शासाना इस दिल्ली की पुलिस इमांदार है तो जैसे अब लगा रखका एक सुचवाले उस दिन भी लगा दो क्योंकि भीड तो उस दिन भी आने है लोग तो उस दिन भी आने हैं तो भीया हमें रोक रहे हूं उने भी रोक के दिखाओ लेकिन नहीं ये भी पिचारे क्या करें इनका भी काम ऐसा ही है ये भी जब तक नौकरी कर रहे हैं उनकी मानेंगे इससे घबराने की जरूत नहीं है और ये उसे जो करनी पड़ रही है रेली ये इसी घबराहट में करनी पड़ रही है कि पूरा देश उसके विरोध में खड़ा है पर इससे फरक ने पड़ता करो जितनी रेली करनी है अब तुमारा साशन खतम होने वाला है उल्टी गिंती शुरू हो गई अंतिम संसकार तुमारा होने वाला है इस बीजेपी पार्टी का